हेलो फ्रेंड्स, मैं Archana Mishra Simple and Swadisht में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज की बहुत ही ताकतवर सब्जी की recipe लेकर के आए हैं। इस सब्जी में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, फाइबर, बहुत से खनिज पाए जाते हैं। इसकी वजह से हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद सब्जी है। इसमें मीट से भी 50% ज़्यादा प्रोटीन होता है। इस सब्जी का लगातार सेवन करने से हमें कई तरह की बीमारियों से छुटकारा भी मिलता है, जैसे कि मधुमेह, ब्लड प्रेशर, कैंसर, आँखों से संबंधित प्रॉब्लम, त्वचा संबंधित बीमारियों के लिए और भी बहुत सारी बीमारियों के लिए ये सब्जी बहुत फ़ायदेमंद होती है। तो चलिए इस सब्जी का नाम हम आपको बता देते हैं। अलग-अलग शहरों में इसे अलग-अलग नाम से जाना जाता है, जैसे कि Bankareli, खिक्सा, कंटोला, ककोरा, जंगली करेला और ककोड़ा। आप लोग इस सब्जी को क्या कहते हैं हमें बताइएगा। हमारे यहाँ तो इसे Bankareli कहा जाता है। तो आप जब भी मार्केट जाएं तो आपको अगर ये सब्जी मिले तो आप इसको ला करके ज़रूर बनाएं। चलिए शुरू करते हैं सब्जी को बनाना। ये देखिए Bankareli कुछ इस तरीके से होती है। इसमें हल्के हल्के से कांटे होते हैं, तो इसको हम काट लेते हैं। पहले हम इसको ऊपर काट करके थोड़ा सा इस तरीके से निकाल देंगे। अब इसको बीच से काट देंगे दो हिस्सों में और इसको हम लंबा लंबा इस तरीके से काट लेंगे। आप चाहें तो इसको गोल गोल भी काट सकते हैं। इसमें इस तरीके से बीजे होते हैं, ये पकने के बाद बीजे मुलायम हो जाते हैं। तो देखिए ये पूरी सब्जी मैंने काट ली है। अब चलिए आगे का प्रोसेस शुरू करते हैं। तो ये मैंने कढ़ाई गरम होने के लिए रख दी है। इसमें हम दो चम्मच सरसों का तेल डाल देंगे। सरसों के तेल की जगह आप और कोई भी तेल यूज़ कर सकते हैं। तेल गरम हो गया है और इसमें मैंने जो Bankareli काटी थी उसको भी इसी में डाल देंगे और डाल करके इसको हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। तो हमें इसको इतना फ्राई करना है कि ये आधा पक जाए। ये देखिए Bankareli आधी पक गई है। तो अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। तो ये देखिए सारी Bankareli मैंने प्लेट में निकाल ली है। अब उसी कढ़ाई में हम फिर से सरसों का तेल डालेंगे। तो ये मैंने एक चम्मच सरसों का तेल डाला है और इसमें आधा चम्मच जीरा डाला है, दो चुटकी हींग डालेंगे, तीन लहसुन को मैंने क्रश कर लिया तो उसको भी इसी में डाल देंगे। आप चाहें तो काट करके भी डाल सकते हैं। और दो हरी मिर्च को बारीक बारीक काट लिया तो उसको भी इसी में डाल देंगे और इसको हम थोड़ा सा भून लेंगे। भूनने के बाद इसमें दो प्याज को काट करके इसी में डाल देंगे और प्याज को भी हम थोड़ा सा भून लेंगे। तो प्याज को हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, थोड़ा ही भूनना है। प्याज भी हमारा भुन गया। अब इसमें कुछ मसाले डाल देंगे। तो आधी चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, दो चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे और आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और आधी चम्मच सौंफ पाउडर डाल देंगे। तो सौंफ पाउडर आप ज़रूर डालिएगा, इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब इन मसालों को हम थोड़ा सा भून लेंगे और भूनने के बाद ये Bankareli जो मैंने फ्राई करी थी उसको भी इसी में डाल देंगे और डालने के बाद इसको मसाले के साथ थोड़ा सा चला देंगे, जिससे कि सारे मसाले इसमें अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएं।
अब इसमें मैंने दो छोटे छोटे टमाटर को काट लिया था, उसको भी हम इसी में डाल देंगे और डाल करके इसको हम थोड़ा सा चला देंगे। अब ऊपर से हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और इसको हम चला देंगे। अब इसको हम ऊपर से कवर करके इसको हम चार से पाँच मिनट तक हम पका लेंगे, जिस तक हमारे टमाटर अच्छी तरीके से गल ना जाए। और बीच में खोल खोल के एक दो बार इसको चला देंगे जिससे कि ये सब्ज़ी जल ना जाए। तो अब चार से पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम सब्ज़ी को खोल के देख लेते हैं। तो सब्ज़ी देखिए बन कर के तैयार हो गई है। कितनी अच्छी ये सब्ज़ी बनी है। अब इसमें हाफ टी स्पून इसमें अमचूर पाउडर डाल देंगे और हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर डाल देंगे और ये डालने के बाद इसको हम फिर से एक बार चला देंगे। तो अब इसको हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन अवश्य दबाइएगा, जिससे कि मैं जो भी वीडियो डालूँगी वो तुरंत आपको मिल जाएगी। तो Bankareli की सब्जी आपकी रेडी हो गई है। इसको आप लंच या डिनर में एंजॉय कीजिए और मैं मिलती हूँ अगली बार एक नई recipe के साथ। धन्यवाद।